हेलो दोस्तों में जी श्रागत करता हूँ आपके अपनी चनल जीत फोर यूकर आज के इस वीडियो में लएक कर आऊँ बहुत इंपोर्टन नोटर्स जो राज सिक्षा किन से आया आपका 27 तारिक को तो आपके कक्षा 3 और कक्षा 6 के लिए most important होने बाला है क्या है इस नोटर्स में कक्षा 3 और 6 के विद्धियार्टियों के learning outcome अधारित अभ्यास readiness module mock test कराए जाने बाबत यानि कि आपके readiness module से mock test होने हैं एक से लेकर 3 mock test होंगे कक्षा 3 और कक्षा 6 के उनकी date बताऊंगा मैं और क्या क्या होने वाला है सब कुछ इस वीडियों में बताऊंगा और आपको tactics कैसे करने ही ये भी मैं आपको बताऊंगा देखें 12 सरकाद और अपरांविक सिक्षा विद्धार्ती के उपलब्दी स्तरका जाय जा लेने ही तू कक्षा 3, 6, 9 के विद्धार्ती 4 दिसंबर को पूरे देश में एक साथ परक राष्टिय सर्वेक्षन NCIT की guideline बाट टूल के अनुस्वा सेंपल सलाव में आयुजित होना है जो परक कराष्टिय सर्वेक्षन होना है वो कित्ते तारीक होना है? 4 दिसंबर को होना है 3, 6 और 9 की कक्षाओं के लिए भी होना है किस-किस के लिए? 3, 6, 9 और आपको मालूमी होगा कि आज अपना 28 तारीक को 9 मी कक्षा का मोक्टेस्ट है तो दिखिए मोक्टेस्ट इसमें 9 मी के लिए नहीं बतायागा लेकिन मैं बता रहा हूँ कि आज 9 मी के मोक्टेस्ट है इसमें आपको बताया गया है कक्षा 3 और 6 के लिए कि आपके मोक्टेस्ट कौन-कौन से होंगे और कौन-कौन से विसाय होंगे चली अपन देखते हैं कि कौन-कौन से बिसाय होने वाले उत्य परीक छेप से कक्षा 3 और 6 में अध्यन बित्यार्टियों को क्रमसा जो कक्षा 3 और 6 में पढ़ रहे हैं उन्हें क्रमसा हिंदी गडित परयबर्ण ये तो हो जाएंगे अपने कक्षा 3 के लिए इसके साथ ही सा टोटल हैं टोटल हिंदी अंग्रेजी परयबर्ण अध्यान विज्ञान एवं समाजिक विज्ञान कि लर्णिंग आउट्रम माधरित प्रिश्णों का अभ्यास ये तो कक्षा 3 और 6 में अध्यार्टियों के लिए रेडिनेंस मोडूल 1 यानि मोक्टस 1 रेडिनेंस मोडूल 2 यानि मोक्टस 2 रेडिनेंस मोडूल 3 यानि के मोक्टस 3 त्यार कराए जाने जो मद्वदेश पाथे पुस्तक निगम के मुद्रित करा का प्रति विद्धार्थी प्रति के मान से निगम के संभविक डिपो के जे गए हैं यानि कि आपके जिलों को भेज दिये गए हैं प्राप्त एन एस रेडिनेंस मॉडूल विकास खंड आर वी सी सी के माध्यम समस्थास के माध्मिक सालाओं के संस्ता प्रधान को उपलब्द कराना सुनिश्चित करें ठीक ना यानि कि आपके हर एक साला में माध्मिक साला बोलते हैं जो 6-8 तक होता उसे माध्मिक साला बोलते हैं ठीक है ना तो यह कुछ जानकारी है चलिए अब यहां पर देखेंगे कुछ लिखा हुगा लेकिन आपके काम की चीज नहीं है आप चाहिए तो उसको रोका पढ़ सकते हैं उमा सीट बगेर आपको फिल करना बताएं जाएगा मैं आपको उमा सीट फिल करना बता दूँगा कैसे उमा सीट बनना कैसे उसमें नाम बनना क्या क्या करना एगा रॉल लंबर होगा तो रॉल लंबर भी बन भरेंगे चलिए यहां पर देखते हैं अपना टेस्ट कौन-कौन से डेट को होने वाल nas resident module बन यानि कि मोक टेश्ट बन होगा आपका 30 सितंबर से लेकर 3 oktber के मत यानि कि हर जले में आपका अलग-अलग निधारित की जाएगी तो 30 सितंबर से 3 oktber के मत आपका mok test बन चलेगा इसके बादragon as residence module 2 mok test 2 24 से 26 oktber के मत कब 24 से 26 il你 benim आपको बीच में टाइब मिलेगा yr.' yn 4 से लेकर 23 तब का उसमें आपको अच्छी पैक्टिस करनी तो 24 दिख रहा लिए लेकिने मोग टेस्स हो लेगा लिए तो यहाँ पर आपको आपको remote Tex की डेट भी बता यह मैंने आपको सब्जेक्ट भी बता दिये कौन कौन से आएगे और कहां से आएगे आपको क्या करना इस वीडियो को लाइक करना चैनल को सस्काइब करना ताकि हर आने वाली वीडियो का नॉटिपिकेशन आपको मिल सके मिलते हैं ऐसे ही अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद